Hello students, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज के वीडियो में हम Creativity का आगे का topic पढ़ेंगे। हम already meaning, objectives, phases of creativity कर चुके हैं और अब हम आज के वीडियो में पढ़ेंगे कि क्या Creativity का स्टेज होता है या क्या Creativity का प्रोसेस होता है। बेसिकली अगर मैं बात करूं Creativity का, जो भी पॉइंट्स हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं ना, वो आपके पूरे इस आंसर से रिलेटेड है। मान लीजिए आपको B.Ed में या कहीं भी Creativity से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आप ये सारे पॉइंट्स को कवर कर सकते हैं। एंड आपको टेन नंबर का क्वेश्चन है या ट्वेल्व का क्वेश्चन है, ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन है, आप ईज़िली जो मार्क्स हैं वो गेन कर सकते हैं, क्योंकि मीनिंग में हमने इंट्रोडक्शन, कंसेप्ट और डेफिनेशंस की भी बात की है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या Stages हैं या क्या प्रोसेस होता है Creativity का। सबसे पहले हम अपने दिमाग में क्या करते हैं, आइडिया जर्मिनेशन करते हैं, मतलब आइडिया को उत्पन्न करते हैं, आइडिया क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। फिर हम प्रिपरेशन करते हैं कि हमें काम कैसे करना है, इसको हम थोड़ा सा डिटेल में देख लेंगे। उसके बाद में इंक्यूबेशन पीरियड आता है, फिर इल्यूमिनेशन पीरियड आता है, उसके बाद में वेरिफिकेशन, और लास्ट जो स्टेप होता है या प्रोसेस में जो स्टेज होती है वो है गोल अचीव्ड। हमारा गोल लास्ट में अचीव हो जाता है। तो सबसे पहले आइडिया जर्मिनेशन की बात कर लेते हैं। तो आइडिया जर्मिनेशन का मतलब है कि एक सीडिंग स्टेज होती है जहाँ पे नए आइडियाज़ क्रिएटिव प्रोसेस में ऑब्टेन होते हैं, जनरेट होते हैं, उत्पन्न होते हैं। आइडिया जर्मिनेशन जो है ना, वो सीडिंग स्टेज भी हम आइडिया जर्मिनेशन को कहते हैं। सीडिंग स्टेज के नाम से भी ये जानी जाती है क्योंकि यहाँ पे नया आइडिया जो है वो क्रिएट हो रहा है। नेक्स्ट है प्रिपरेशन। प्रिपरेशन में क्या करते हैं, जो ये हमने अबव जो हमने आइडिया जनरेट किया, आइडिया हमें आ गया, फिर हम आइडिया को इवैल्यूएट करते हैं, क्योंकि हमें पर्टिकुलर प्रॉब्लम से रिलेटेड कोई भी सोल्यूशन जब फाइंड आउट करना होता है तो हम डिफरेंट अल्टरनेटिव्स को देखते हैं और वो डिफरेंट अल्टरनेटिव्स हमारे अलग अलग आइडियाज़ होते हैं और हम उन आइडियाज़ को क्या करते हैं, इवैल्यूएट करते हैं और सबसे अच्छा जो अल्टरनेटिव होता है, सबसे अच्छा जो आइडिया होता है, उसको हम यूज़ करते हैं फर्दर आगे अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो क्या होता है, फिर हम अपने सोल्यूशन को फाइंड आउट कर लेते हैं कि हमें पर्टिकुलर सोल्यूशन मिल जाता है जब हम अपने डिफरेंट आइडियाज़ को इवैल्यूएट करते हैं।
उसके बाद में हम सर्वे करते हैं कि हमारा जो प्रॉपरली जो सोल्यूशन है वो फिट बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है, हमें एग्जैक्ट गोल अचीव हो रहा है या नहीं हो रहा है, हम जो चाहते थे वो रिजल्ट्स हमें मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं। बेसिकली सर्वे में क्या होता है, अपॉर्चुनिटीज़ जो होती हैं ना वो आइडेंटिफाई की जाती हैं। मतलब हम एक इंसान जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ तलाशता है जिससे कि वो अपने आइडिया को एक्सप्लोर कर सके। उसके बाद नेक्स्ट जो स्टेप है, नेक्स्ट जो स्टेज है वो है इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन को इकट्ठा किया जाता है बहुत सारे अलग-अलग सोर्सेस से जो भी हमें चाहिए होती है अपने सोल्यूशन, अपने बेसिकली अपने आ, या यही कहेंगे कि अपने गोल तक पहुंचने के लिए या अपने प्रॉब्लम के सोल्यूशन तक पहुंचने के लिए बहुत सारे कॉन्स को, प्रोस को, मतलब जो भी हमारा आइडिया है उसकी क्या एडवांटेजेस हैं और क्या डिसएडवांटेजेस हैं, इन सारी चीज़ों को इवैल्यूएट किया जाता है। उसके बाद में वेरिफिकेशन किया जाता है। जो आइडिया होता है ना उसको रियलिटी में बदला जाता है, उस आइडिया को प्रैक्टिकली उस आइडिया को फिर यूज़ किया जाता है और जो भी रिज़ल्ट हमारा लास्ट में आता है ना उसको मॉनिटर भी किया जाता है। ऑब्स्टिकल्स आते हैं, रुकावटें आती हैं, उन रुकावटों को, उन ऑब्स्टिकल्स को भी देखा जाता है कि क्या रुकावट एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में हमारे पास आ रही है और क्या हमें स्टेप्स को फॉलो करना चाहिए उन ऑब्स्टिकल्स को, उन रुकावटों को मिटाने के लिए। और लास्ट में क्या होता है, हमारा गोल अचीव हो जाता है जब ऑब्स्टिकल्स भी रिमूव हो जाते हैं और रिज़ल्ट भी मॉनिटर हो जाता है, तो हम अपने गोल तक पहुंच जाते हैं। तो सबसे पहले हम अपने आइडिया को फॉर्म करते हैं, फिर हम अपने डिफरेंट आइडियाज़ को बेसिकली हम प्रिपरेशन करते हैं, हम सर्वे करते हैं, हम एक्सप्लोरिंग करते हैं अपने आइडियाज़ की, हम डिफरेंट आइडियाज़ को इवैल्यूएट करते हैं ताकि हम अपने सोल्यूशन को फाइंड आउट कर सकें। उसके बाद में अपने आइडिया से रिलेटेड और अपने प्रॉब्लम से रिलेटेड बहुत सारे सोर्सेज से इंफॉर्मेशन को गैदर किया जाता है, उसके क्या एडवांटेजेस हैं और क्या डिसएडवांटेजेस हैं, जो आइडिया हम यूज़ कर रहे हैं वो देखे जाते हैं। फिर हम प्रॉपरली वेरीफाई करते हैं रियलिटी में, प्रैक्टिकली उसको यूज़ करते हैं, अपने रिज़ल्ट को मॉनिटर करते हैं, जो भी रुकावटें आती हैं उनको हम देखते हैं और स्टेप्स लेते हैं जो भी हमें लेने होते हैं उन ऑब्स्टिकल्स को रिमूव करने के लिए, और हम अपने गोल तक पहुंच जाते हैं। तो यही थे स्टेजेस या process of creativity. सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन को दबाना भी ना भूलिएगा।